Welcome back to Excellence Point Classes. बच्चों, मैं नितिन अमलानी स्वागत करता हूं आप सबका Excellence Point Classes के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पे। आज का लेक्चर है Class 8th के लिए। पिछली बार मैंने Mensuration चैप्टर की एक डाउट वाली वीडियो बनाई थी बच्चों, और मैंने आपसे वहां पे रिक्वेस्ट की थी कि आपके पास जो भी डाउट हो, क्योंकि मुझे मालूम है एग्जामिनेशंस का टाइम है, आपके पास बहुत सारे डाउट होंगे, तो कुछ डाउट्स को हम डिस्कस करने वाले हैं आज की वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन है, 3 cubes of metal edges यहाँ पे दी हुई है, 5 centimetre, 4 centimetre and 3 centimetre are melted to form a single cube. बच्चों इसका मतलब क्या हुआ, तीन छोटे क्यूब हमने लिए हैं, उनको मेल्ट किया तो एक बड़ा क्यूब हमने यहाँ पे फॉर्म कर लिया है। अल्टीमेटली यहाँ पे वॉल्यूम की बात चल रही है, तो बच्चों मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे V1 जो कि फर्स्ट क्यूब का वॉल्यूम रिप्रेजेंट करेगा, V2 second cube के लिए, और सिमिलरली V3 जो रहेगा वो थर्ड क्यूब के लिए रिप्रेजेंट करेगा, is equal to volume of bigger cube, volume of bigger cube. तो बच्चों यहाँ पे अगर मैं वॉल्यूम ऑफ क्यूब की बात करूँ तो उसका फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, साइड का क्यूब मतलब ए क्यूब। तो यहाँ पे हमारे पास साइड दी हुई है, तो मैं बोल सकता हूँ ए वन का क्यूब प्लस ए टू का क्यूब प्लस ए थ्री का क्यूब इज इक्वल टू, इसकी मैं कैपिटल ए ले लेता हूं तो कैपिटल ए का क्यूब, यहाँ पे आपको कैपिटल ए की वैल्यू पहले फाइंड आउट कर लेनी है। तो यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा 5 cube plus 4 cube plus 3 cube is equal to A cube. तो बच्चों इस इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे 5 का क्यूब मतलब 5 इंटू फाइव इंटू फाइव कितना आंसर देगा, 125। सिमिलरली 4 का क्यूब 64 और 3 का क्यूब 9 होता है, इज इक्वल टू आ जाएगा हमारे पास ए का क्यूब। अब यहाँ पे आप लोग देखें, हम इसको ऐड करा लेते हैं, कितना आंसर आ जाएगा बच्चों। तो यहाँ पे आंसर आ जा रहा है 216 के बराबर is equal to A cube. बच्चों 216 का आप प्राइम फैक्टराइजेशन करके देख सकते हैं यहाँ पे। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं। 216 का प्राइम फैक्टराइजेशन देखते हैं। 216 सबसे पहले यहाँ पे 2 से जाएगा, कितना हो जाएगा 108। फिर हम 2 से कर लेते हैं, कितनी बार में जा रहा है 5 और यहाँ पे 4 बच रहा है। फिर 2 से कर लेते हैं 27। अब देखिए 3 से जाएगा 9, देन अगेन 3 से जाएगा तो 3 और लास्ट 3 से जाएगा तो 1। तीन तीन की यहाँ पे पेयरिंग चलती है क्योंकि क्यूब की बात कर रहे हैं, तो मैं इसको बोल सकता हूँ कि ये किसके बराबर होगा, 2 का क्यूब इंटू 3 के क्यूब के is equal to A cube. हमारे पास क्या होता है यहाँ पे देखिए, बेस मल्टीप्लाई होंगे और पावर कॉमन हो जाती है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं टू इंटू थ्री पूरे का cube is equal to A cube. बच्चों क्यूब से क्यूब कट जाएगा तो ए इज इक्वल टू आपके पास सिक्स सेंटीमीटर आ जाएगा। मतलब आपके पास जो न्यू क्यूब बनेगा उसकी एज सिक्स सेंटीमीटर होगी। हमको क्या निकालना है, लेटरल सरफेस एरिया, इसका मतलब सी एस ए आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे देखिए C S A of cube का फॉर्मूला लगा लेंगे जो कि होता है फोर इंटू साइड स्क्वायर के बराबर। तो बच्चों फोर इंटू सिक्स स्क्वायर कर लेंगे, फोर इंटू सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होता है। देखिए यहाँ पे सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर टू कैरी हो गया, यहाँ पे ट्वेल्व प्लस फोर्टीन हो जाएगा, यहाँ पे वन फोर्टी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर और पहला आंसर आ चुका है। अब देखते हैं next question. Let's start with question number two. बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू आपके पास सेम चैप्टर Mensuration से है। इसमें आपको दिया गया है length breadth and height of a cuboid are in the ratio of six ratio five ratio three. बच्चों मैंने प्रीवियस क्लासेस में भी आपको बताया हुआ है कि रेशियोज एग्जैक्ट वैल्यूज नहीं होती, तो हमको क्या करना पड़ता है, उसमें x का मल्टीप्लाई कराना पड़ता है। तो बच्चों पहला वाला यहाँ पे लेंथ को रिप्रेजेंट करेगा, दूसरा वाला ब्रेथ को और नेक्स्ट वाला हाइट को। तो बच्चों सिक्स नहीं ले सकते आप वहां पे, तो आपको length is equal to six x, breadth is equal to five x और last height is equal to कितना लेना पड़ेगा, थ्री एक्स के बराबर कंसिडर करना पड़ता है। अब बच्चों यहाँ पे देखिए क्या दिया हुआ है, T S A. T S A का मतलब टोटल सरफेस एरिया, किसका, क्यूबॉइड की बात कर रहे हैं। यहाँ पे क्या हो जाएगा, 504 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बच्चों T S A of cuboid का हमको फॉर्मूला पता है, क्या होता है, two times of L B plus B H plus H L is equal to आपके पास 504 दिया हुआ है। बच्चों यहाँ पे वैल्यूज पुट ऑन करेंगे टू टाइम्स ऑफ, देखिए ये हो जाएगा six x into five x plus five x into three x plus three x into six x और ब्रैकेट क्लोज। किसके बराबर हो जाएगा ये, तो ये 504 के बराबर हो जाएगा। देखिए टू टाइम्स ऑफ सिक्स फाइव ज़ा थर्टी और एक्स स्क्वायर, यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा फिफ्टीन एक्स स्क्वायर और नेक्स्ट हो जाएगा हमारे पास eighteen x square is equal to बच्चों कितना फाइव जीरो फोर। तो बच्चों यहाँ पे ब्रैकेट वाली वैल्यूज को ऐड करा लेते हैं हम, हमारे पास कितना आंसर आ जाएगा देखिए टू टाइम्स ऑफ, यहाँ पे देखिए एट प्लस फाइव थर्टीन और जीरो, तो बच्चों यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास थ्री, वन कैरी हो गया, one plus one two plus three five plus one six, तो ये हो जाएगा सिक्सटी थ्री ऑफ एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं बच्चों क्या, sixty three X square is equal to five zero four. तो बच्चों यहाँ पे मल्टीप्लाई करा देते, कितना आ जाएगा आपके पास one twenty six x square is equal to five zero four. बच्चों एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी, five zero four upon one twenty six. अब बच्चों यहाँ पे इसको हम कैंसिल करा लेते हैं। तो बच्चों डायरेक्टली मुझे समझ में आ रहा है कि ये फोर टाइम्स में कैंसिल हो रहा है, ठीक है। अगर विश्वास नहीं हो रहा तो आप 126 को 4 से मल्टीप्लाई करा के देख लीजिए, यहाँ पे आपके पास 504 ही आंसर आएगा। तो बच्चों यहाँ पे एक्स स्क्वायर फोर के बराबर होगा तो एक्स किसके बराबर होगा, अंडर रूट ऑफ फोर। तो अंडर रूट ऑफ फोर क्या होता है, टू होता है हमारे पास। तो बच्चों x की वैल्यू हमको नहीं चाहिए, हमको लेंथ, ब्रेथ और हाइट की वैल्यूज चाहिए। तो यहाँ पे मैं किनारे साइड निकाल लेता हूँ, लेंथ कितनी आ जाएगी, तो लेंथ हमने वहाँ पे सिक्स एक्स कंसिडर की थी, मतलब सिक्स इंटू टू, तो ये ट्वेल्व सेंटीमीटर आ जाएगी। सिमिलरली ब्रेथ किसके बराबर आ जाएगी, फाइव एक्स, मतलब फाइव इंटू टू, तो ये हो जाएगी टेन सेंटीमीटर। और हाइट किसके बराबर हो जाएगी, थ्री एक्स, मतलब थ्री इंटू टू, तो ये सिक्स सेंटीमीटर के बराबर आ जाएगी। अब आपको क्या करना है, वॉल्यूम निकालना है, आसान हो गया यहाँ पे। तो बच्चों वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड का क्या फॉर्मूला होता है, तो बच्चों वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड होता है L into B into H. बस वैल्यूज पुट ऑन कर देंगे, ट्वेल्व इंटू टेन इंटू सिक्स। तो बच्चों जैसा कि आपको पता है ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू, तो सेवन ट्वेंटी आंसर किस में आएगा, आंसर आएगा आपके पास क्यूब में। तो यहाँ पे आ जाएगा centimetre cube, 720 centimetre cube will be our answer. तो बच्चों यहाँ पे हमने आज कुछ डाउट्स को डिस्कस किए हैं। I hope so आज का लेक्चर आपने एंजॉय किया होगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस और ट्रिक्स आप तक पहुंचती रहें। Thanks for watching, have a nice day.